हलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूटियूब चैनल भी दोस्तों, हम गीता पर हाथ रख कर कसम खाते हैं कि यह भविस्यवानी शत्य होगी आपके जीवन में एक भयंकर तुफान आने वाला है अगर आज आपने यह विडियो नहीं देखा और इस विडियो को बीच में ही छोड़ कर चले गए तो आप एक बहुत बड़ी मुसीबत में फसने जा रहे हैं हम जो भविस्यवानी आपके जीवन के बारे में करने जा रहे हैं वो भविस्यवानी 100% शटीक होगी पत्थर की लकीर होगी आपकी रासी में जो ग्रह दसा केश्टितियां और गोचर अभी बन रही हैं उसका हमने बहुत गहराई से अनुभव करने के बाद मुल्यांकन करने के बाद आपके लिए यह भविस्यवानी वाला वीडियो तैयार किया है तो आने वाले दिरू में कौन सी ऐसी घटना है कौन से ऐसे कारे हैं जो की होने वाले हैं और कौन से ऐसे कारे हैं जो आपको करनी है कुछ काम ऐसे हैं जो आपको 100% छोड़ने चाहिए दोस्तों कुछ बात बहुत जरूरी बाते हैं इन बातों को जानना बहुत आवस्टक है आप जाने अंजाने में कुछ न कुछ तो ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिन से बाद में आपके जीवन में ग्रोहों की चाल का सहीलाब आप ले नहीं पाते और शत्रूओं के दुस्मनों के जाल में फज्जाते हैं हम बहुत मेहनत करके आपके लिए ऐसे ज्ञान वर्धक और आपके जीवन से जुड़े बेहद ही रहस्मई महत्मुन वीडियो को लेकर आते हैं आपका भी दाहित्व बनता है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें अपने जीवन को सुधारें और जीवन में चल रही परिस्तानियों को दूर करें वीडियो में बताई गई बातों को गहराई से समझने की कोसिस करें कुछ बातें आपके जीवन की बेहदी गुप्त बातें हैं जिन्हें आपको किसी को बताना भी नहीं है वीडियो के अंत में हम आपको कुछ ऐसी बातों के बारे में भी बताएंगे जिनके बारे में आपको किसी से चर्चा नहीं करनी है शात ही शात एक बहुत ही महत्पुन उपाय भी आपको बताएंगे बस आपको वीडियो को पूरा देखना है अगर आपने वीडियो को बीच में ही छोड़ दिया तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आप यहां से आधा अधूरा ग्यान लेकर जाएंगे फिर आपके जीवर में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं आएगा जो बातें मैं बताने वाला हूँ वो बहुत महत्पुन है जो भ्यंकर तुफान आपके जीवर में आने वाला है उनका आपको कोई अभास भी नहीं होगा और आप पर विपत्तियां भी आएंगी और दूसरे रास्ते चली जाएंगी बिना समयगवाए वीडियो के शुरुवात करते हैं लेकिन इससे पहले आपके एक निवेदन है कि पूरे भक्ति भाव के साथ कमेंट में जय सूर्यदेव लिखना न भूले हम भी माता से प्रात्ना करते हैं कामना करते हैं भगवान जी से कामना करते हैं कि आपके जीवन में खुसी हाली आए आपका जीवन सुन्दर हो जाए आपके जीवन में जो मुसीबत आने वाली हैं बगवान सूर्य देव उन मुसीबत को आपके जीवन से निकाल कर बाहर कर दें साथ ही साथ अभी चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिलकुल न भूलें हमारे परिवार से जुड़ जाएं हमारा वनूबल बढ़ेगा हमें बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों आपके जीवन में अभी जो चल रहा है वो बहुत ही खिश्चतान भारा आपको छोटी छोटी सफलताएं प्राप्त हो रही हैं लेकिन जीवन में अभी भी सांती और सुकून का एहसास आपको नहीं हो पाया है और कुछ लोग भी ऐसे भी हैं आपके आसपास हैं जो आपको हमिशा तंग करते हैं प्रिसान करते रहते हैं आप में एक बहुत बड़ी कमी यवी है कि आप किसी को ना नहीं कर पाते हैं और इस बात का फाइदा लोग उठाते है मैं जो बता रहा हूँ उसे ध्यान से सुनिए और अपने जीवन में देखने का परियास कीजिए आप अंशाहे आप बिना मन के भी उन लोगों की मदद करते हैं फिर आपके मन में बुरा लगता हैं लेकिन आप बाहर कुछ नहीं कर पाते हैं इस वज़े से आपको खिनस हो होती हैं और बुरा भी लगता हैं आपके जीवन में ग्रोहों के इज्दियां अब कुछ ऐसी बनती जा रही हैं कि आने वाला समय आपके लिए दो अर्थों वाला होगा यानि कि कहीं तो आपको सफलता फ्राप्त होगी आपको अच्छा लगीगा लेकिन अचानक ही आपको एक ऐसी चोट लगेगी ऐसा खास होगा कि आपका मन फिर से दुखी हो जाएगा और आपका समलना मुश्किल हो जाएगा अब इसे इस्वर का विधान कह सकते हैं या फिर आपका भागे कह सकते हैं कि आपकी रासी एक लोती ऐसी रासी है जिसे जीवन में संगर्स बहुत अ बहुत करवाते हैं आपके संगर्स बहुत अधिक होते हैं लेकिन एक बात तो निशित है कि आप जीवन में भले ही कितनी ही कठिनाईयों का शामना क्यों न करें भले ही आपके जीवन में कितना भी कठिन समय क्यों न हो लेकिन आपको इन कठिनाईयों से बस कर निकलना और जूजना भी बहुत अच्छी तरह से आता है देखा जाए तो आप लोगों को दूसरे लोगों के लिए एक प्रमान है कि कैसे जीवन की कठिंज परस्थितियों को सहा जाए और बिना किसी सिकायत के बिना रोई बिना जीवन में परिसान हुए जीवन में किस प्रकार आगे ब इसमें बैपारियों खेलिए थोड़ी से परिसानी खड़ी हो सकती है या दोस्तों का बैपार में कुछ ऐसी अरचने आएंगी कुछ रुपए पैसों का ऐसा लेंदेन होगा जो आगे चल कर बहुत परिसान करेगा अभी आपके बैपार में छोटी मोची अरचने तो आती ह लगेगा जहां दोस्तों आपकी मानसिक्ता परिवर्तित होदने लगेंगी आपकी संगती में कुछ ऐसे लोग आएंगे जो आपको गलत कार्यों के तरफ प्रेद करने की कोशिस करेंगे सावधानी बरतनी आपके लिए जरूरी होगी आने वाले समय में आपको एक बहुत बड़ा कठोर फैसला लेना होगा और जिस फैसले को लेने में आपको बहुत अधिक कटनाईवी होगी एक ऐसे इंसान है आपके आसपास आप से कुछ ऐसी बात कही या कुछ ऐसी घटना हुई जो आपके दिल को भी बहुत छू लेती है आपकी भावनाव को बहुत चोट पहुँचेगी आपका मन दुखी हो सकता है ऐसी घटना की होनी की वज़ा से आप थोड़े दुखी रह मित्रों मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस इंसान से इस तरह की बातों से उमीद नहीं थी लेकिन फिर भी यह बाते होंगी इस वज़े से आपका मन खराब रहेगा अब आपकी जो काम हैं जिने आप चाहते हैं वो तेजी से हो जाएं लेकिन होगी नहीं लेकिन उनमें रुकावटें बहुत आएंगी आपको बहुत यात्रा करनी होंगी बहुत अधिक मेहनत करने होंगी तब आपको छोटी-मोटी शफलताएं फराप्त होंगी एक और बड़ी बात होगी कि आपका सतर उपक्ष अच्छानक से बहुत अधिक सक्रिय हो जाएगा और आपके वि चाहता है और कौन आपका बुरा बस उन लोगों की बातों में आपको नहीं आना है भावनाओं में आपको नहीं बहना है आपको क्या करना है मैं बताऊंगा आपको यही भावनाएं आपके कमजोरी होती हैं लोग जब भी आपके उपर घात करते हैं तो आप हमेशा अपना ब इतना अधिक शोट पहुँचता है, इतना अधिक घायल नहीं होता है, जितना की अपनों के द्वारा आपको सताया जाता है, अपनों के द्वारा आपको कश्ट देता जाता है, ऐसे में आपके लिए तकलीफ देबात यह होती है, कि आप किसी का भी बुरा नहीं चाहते हैं, क फिर भी लोग आपके मन को शमजते नहीं हैं आपके कानों तक किसी अपने ही कुछ ऐसे होते हैं जो आपके विश्वास पात्र होते हैं दोस्तों हम आपको बता दें कि आप एक ऐसे इंसान हैं जिनकी जान अपनों में ही अटकी होती हैं आप अपनों के चेहरे पर हमेशा खर्चों को रोग देते हैं लेकिन आप अपने खर्चों को पूरा करते हैं पूरा जोर लगाते हैं यह आपके दिल की और और आपके अच्छे कर्मों की अच्छाई ही हैं जिसकी वज़ा से अपने अपने रिष्टों को शंजो कर रखा है बांध कर रखा है आप अपने खर् पर आपका पैसा खर्च होगा, कि आपको खर्च करने के बाद थोड़ा पस्तावा होगा, आपका वजट भी थोड़ा गड़बड़ा सकता है, दोस्त सोच समझ कर खर्च करें, और रुपय के लेंदेन को लेकर थोड़ी भी सतर्कता वरतें, शावधानी रखें, फिना शोच समझें, किसी को भी किसी प्रकार का लेंदेन न करें, रुपय पैसे को लेकर न करें, अन्यथा आपका पैसा अटक सकता है, पैसा आपका रुख सकता है, आपकी मानसिक प्रसानी थोड़ी सी बढ़ेगी, परंतु आने वाले दिनों में आपके अंदर धार्मिक रुज़ान बढ़नेगी, जो इस्वर के प्रती आपकी आस्ता को बढ़ाएगी, आपका मन पूजा पाट में लगेगा, आप इस्वर का नाम लें, मंत्रों का जाप करें, और हो सके तो मंदिर भी अवस्य जाएं, यह बहुत अश्ची बात है, यदि आप आपके मन में विचार आता है तो आप निश्चित ही इस बात को पूरा करें, दोस्तों हम आपको एक और बात पताना चाहते हैं, कि आप एक मात्र ऐसे इंसान हैं, यह आपकी रासी चकर की एक मात्र ऐसी रासी है, जो भगवान को बहुत अधिक प्रिय होती हैं, ऐसा इसलिए होता है, कि आप लोगों का दिल काच की तरह साप होता है, आपके मन में किसी के रिए कोई बैर नहीं होता है, तो ऐसे में इस संसार के लोग भले ही आपको ना समझें, भले ही इस संसार के लोग आपको गाली दें, आपको पूरा बोलें, परन्तु आपको अपने जीवन में आप भगवान के सब से कास्ता भगवान के उपर से हिल जाती है, धुल जाती है, तो आपके जीवन में कठिनाईया पढ़ जाती है, प्रिसानिया पढ़ जाती है. और यदि आपके मन में इस्वर के प्रति, द्रडविश्वास बढ़ जाता है, यानि आप पूजा पाट में अधिक ध्यान देने करनाते हैं साधना करने की कोशिश करने लगते हैं तो आपका जीवन सरल होने लगता है कहने का मतलब यह है कि आपके जीवन में सफलता का मार्ग शांती का मार्ग इस्वर की राह पर चलकर ही प्राप्त होगा अध्यात्मिक होकर ही आप सफल हो सकते हैं और सांती पूर्ण जी सकते हैं अब इस बात को साबित करने के लिए आपको एक छोटा सा उपाय करके देखें आप इस स्वर को ऐसा मान कर चलिए कि आप वह आपके बहुत ही नजदी की रिष्टेदार हैं आप उन्हें कुछ भी मान सकते हैं अपने मित्र सखा गुरू या फिर अपने परम पिता य कि उन्हें उनसे ऐसा मानने की वजह यह कि उन्हें उनसे आपका भावनात्मक लगाव हो जाए और आपका जब भावनात्मक लगाव हो जाए तो आपको जब भी दुख हो तकलीफ हो बस भगवान के मंदिर से ले जाएं और ऐसा उनसे आप चर्चा करें कि आप किसी अपन बहुती सुबुचिंतक से चर्चा कर रहे हूं जैसे आप अपनी मा से शुक और दुख की हर बात बताते हैं। उसी तरह भगवान जी से भी अपनी हर शुक और दुख की बातों को बताएं। उनसे कहें कि अब सब कुछ आपके ही हाँत में हैं हम कुछ नहीं जानते आप ही देखें जो भी होगा अच्छा या बुरा आप ही जानें बस आप ऐसा करके देखिए हम आपको guarantee देते हैं बगवान आपको इतना प्रेम करते हैं कि आपके साथ कुछ भी अहित नहीं हो सकता इस बात की हम गारंटी देते हैं दोस्तों हम पहले ही आपको कह चुके हैं कि आपकी रासी भगवान को बहुत अधिक प्रिय होती है क्योंकि आप सचाई के साधन होते हैं आप जूट का साथ नहीं देते आप सत्य की रहा पर चलते हैं चाहे अभी कितना ही कठिन शमय क्यों न हो क्योंकि यह मिर्त्यू लोग हैं यहाँ पर जीवन जीने के लिए कभी कबार कुछ ऐसे कारे करने पर जाते हैं जिनको हमारा मन गवाही नहीं देता है हमारी आत्मा कबूल नहीं करती है कई बार दबाव होते हैं जिनके रहते ऐसे कारे करने परते हैं जब कभी आपके हाथों को ऐसा कारे हो जाता है तो आपके मन में भयंकर गिलानी भर जाती है आपका आत्मा चोटित हो जाता है कचोटता है और आपका मन इशकाम को दुबारा करने से रोकता है फिर आप कुछ्नकुछ ऐसा कारे अवस्य करते हैं जिससे कि आप उस गल्ती का प्राश्चित अवस्य कर जाते हैं कुछ आप दान धर्म करते हैं इस्वर की तरफ आपका रुजहान बहुत अच्छा होता है कुछ न कुछ आप ऐसा करते हैं जिसके वज़ा से आपकी जो अंदर का भावना है वो है परिपुर्ण हो जाती है शान तो हो जाता है यही तो आपकी अच्छाई है और यही तो आपकी सबसे बड़ सकती है दोस्तों अब आने वाले जिनों में आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन का योग दिख रहा है बहुत सारे लाव की प्रावती होंगी कारिशत्र में भी परिवर्तन होगा दोस्तों आपके जीवन में शबपरिसानी का समधान बस इतना ही है कि भगवान के प्रती आप आसरित हो जाएं दोस्तों प्रभू आपके जीवन की सभी मनो कामनाओं को पूरुन करें इसी के साथ साथ आज के इस वीडियो को बिराम देते हैं यदि कोई प्रस्न है आपके मन में तो कमेंट करके पूछें हम आपके प्रस्नों के जबाब देने के पूरी कोसिस करेंगे कमेंट में पूरे भक्ती भाव के साथ जय सूर्यदेव लिखना ना भूलें जदी हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवस्य दबा लें मिलते हैं अगले ज्यान वर्दक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद